अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, मुझे उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही इजी तरीके से बनाने के लिए ये Marble Cake जो बहुत ही Soft और बहुत ही moist बनता है। फ्रेंड्स, ये बिना अंडे के बनेगा, इसको बनाना बहुत ही आसान है। और ये देखिए, मैं अभी आपको इसका टेक्सचर दिखाती हूँ, ये कितना Soft है फ्रेंड्स। इसकी केक को चेक करने का बेस्ट ऑप्शन यही होता है, बेस्ट तरीका यही होता है कि केक को दबाएं जब तो वो अपनी असल हालत में वापस आ जाए, तो समझिए केक सबसे ज़बरदस्त बना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम डालेंगे एक कप दूध और इसी के साथ वन फोर्थ कप हम इसमें oil डालेंगे और ये है one cup powder sugar. Powder sugar कोई मुश्किल नहीं है, आप चीनी को ग्राइंड करिए, वो पाउडर शुगर होता है। और अब हमने इसको गुठलियों के बगैर मिक्स करना है अच्छे तरीके से ताकि चीनी इसमें हल हो जाए। और अब हम इसके अंदर डालेंगे चंद कतरे वनीला एसेंस के। ये मेरे पास चॉकलेट एसेंस था तो मैंने वही ऐड कर दिया इसके अंदर। ये हमने लिया है एक और आधा कप मैदे का और इसको अच्छी तरह से हम स्ट्रेनर की मदद से छान लेंगे ताकि एक तो जब हम इसको मिक्स करें तो इसमें कोई लम्स ना बने और दूसरा ये कि इसके अंदर कोई भी एक्स्ट्रा कोई ज़र्रे वगैरह हो तो वो भी निकल जाए। तो ये देखिए, अब हम इसको भी बगैर लम्स के अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो ये देखिए, इसकी कंसिस्टेंसी ये होनी चाहिए फ्रेंड्स, ये तकरीबन इतना ही गाढ़ा होना चाहिए। अगर आपको आपका बैटर इससे थोड़ा गाढ़ा लग रहा है तो आप एक टेबल स्पून या डेढ़ टेबल स्पून इसमें दूध डाल सकते हैं, या ज़रा पतला लग रहा है, इससे लिक्विड लग रहा है तो आप इसमें एक दो चम्मच मैदा करके बैलेंस कर लीजिए। ये मैंने डाला है वन टीस्पून बेकिंग पाउडर और हाफ़ टी स्पून मैंने डाला है बेकिंग सोडा। आप चाहें तो डेढ़ टीस्पून इसके अंदर बेकिंग पाउडर ही ऐड कर सकते हैं, उससे भी ये बहुत ही स्पॉन्जी सा बहुत ही अच्छा इस ये फूलेगा केक। तो ये देखिए, इसमें से आधा बैटर मैं अलग कर लूँगी क्योंकि हमने ये marble cake बनाना है, तो इसके लिए थ्री टीस्पून मैंने इसके अंदर कोको पाउडर के लिए हैं और इसको हम अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर लेंगे विदाउट लम्स। ये देखिए, मुझे इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी गाढ़ी लग रही थी, इसलिए इसके अंदर मैंने एक चम्मच दूध डाल दिया था क्योंकि इसके अंदर कोको पाउडर थोड़ा सा ऐड हो गया था तो इसलिए थोड़ा सा गाढ़ा हो गया था। तो देखिए, हमने पैन को ग्रीस कर लिया है बटर पेपर लगा के, उसके ऊपर और नीचे oil लगा के। तो ये देखिए, मैंने एक सूप वाला चम्मच लिया है, तो उससे मैं एक स्पून कोको पाउडर मतलब कि एक स्पून मैं चॉकलेट वाला बैटर डाल रही हूँ, एक स्पून इसमें वनीला वाला ऐड कर रही हूँ। इसी तरह करते करते हमने एक स्पून वो एक स्पून करके इसकी डिज़ाइनिंग कर लेंगे। पहले हमने सारा बैटर हमने इसी तरह से इसमें ऐड कर लेना है।
ये बहुत ही आसान तरीके से बहुत ही ज़बरदस्त डिज़ाइन डिज़ाइन बनता है फ्रेंड्स। तो ये देखिए, जितनी ज़्यादा ये लेयर्स बनेंगी उतना ही डिज़ाइन अच्छा बनेगा फ्रेंड्स। अब हमने एक टूथपिक लेनी है और उसको अंदर से बाहर या अंदर की तरफ ही खींचते जाना है, लाइंस बनाते जाना है। लेकिन शर्त यह है कि हमने टूथपिक को पहले साफ़ करना है। तो ये देखिए केक को हमने 35 से 40 मिनट तक लो फ्लेम पे हम इसको पकाएंगे। तो 35 से 40 मिनट हो चुके हैं। अब हमने ये देखिए टूथपिक लेनी है और अगर हमारी टूथपिक क्लीन निकली है सेंटर में डाल के तो इसका मतलब केक हमारा रेडी है। तो चलिए अब हम केक अपना निकालते हैं और अपने काउंटर पे रखते हैं। तो ये देखिए अब हम इसको, इसका मोल्ड हटा लेंगे केक का। ये भी केक बहुत गर्म था, लेकिन मैंने कहा कि मुझे वीडियो बनानी है तो मैं इसी तरह ही आपको दिखाऊं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये केक मैंने आज से पहले जितनी दफ़ा भी बनाया है, मज़े का तो बहुत बना है, लेकिन उसकी जो बैक साइड है ये इतनी क्रिस्पी, इतनी मज़ेदार नहीं बनती। लेकिन ये देखिए इस दफ़ा मैंने जो इस तरीके से बनाया है ये बहुत ही ज़बरदस्त बना था। ये मुझे बहुत ही अच्छा तरीका लगा और अब मैं जब भी केक बनाऊंगी तो इसी तरीके से बनाऊंगी। तो ये देखिए मैं कट करके दिखाती हूँ आपको इसकी डिज़ाइनिंग, इसकी लेयर्स कैसे अंदर तक बनी है। और डिज़ाइनिंग करते वक्त आपने एक बात का ख्याल रखना है कि आपने जो टूथपिक से डिज़ाइनिंग करनी है वो टूथपिक बिल्कुल अंदर तक नहीं लेके जानी, सिर्फ उसकी ऊपर वाली लेयर के ऊपर आपने डिज़ाइनिंग करनी है बस, क्योंकि अगर नीचे वाली लेयर पर करेंगे तो ये जिनसे ये लाइंस बनी है ये नहीं आएंगी उसके ऊपर। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये ना तो सूखा है और ना ही बहुत ऑयली है केक, ये बिल्कुल नॉर्मल है। ये देखिए कितना Soft और कितना स्पॉन्जी सा बना है। ये देखिए इसका टेक्सचर चेक करिए, ये बहुत ही गर्म था इस पॉइंट पे। तो ये देखिए थोड़ा सा ठंडा होता है तो फिर अब मैं इसको टेस्ट करके भी आपको बताऊंगी कि ये कैसा बना है। तो ये देखिए ये थोड़ा सा नॉर्मल टेम्परेचर पे आ चुका है। तो अब मैं देखिए इसको फोक की मदद से मैंने इसको तोड़ा है तो ये बिल्कुल ही आराम से उतर चुका है। ये देखिए ये बिल्कुल भी इसके साथ कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं करनी पड़ी और ये खाने में भी बहुत ही मज़ेदार था, बहुत ही Soft था। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो आप मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा share करिए। और सब और ये बिना अंडे के फ्रेंड्स बना है, इसलिए ये बहुत ही मज़ेदार बना है। आप एक दफ़ा ज़रूर ट्राई करिएगा, क्योंकि अक्सर लोग कहते हैं कि अंडे के बगैर तो केक बन ही नहीं सकता और हम 4 से 5 अंडे डाल के केक को सारा बनाते हैं और अक्सर औक़ात वो हमारा ख़राब भी हो जाता है। लेकिन एक इस तरह की इजी रेसिपी मैंने आपके साथ share किया है, आप इसे ज़रूर ट्राई करिए एक दफ़ा। ये देखिए इसकी ना कोई साइड से ना ये बर्न हुआ है ना नीचे से ये बर्न हुआ है, बहुत ही मज़ेदार बना था। मिलते हैं अगली वीडियो में।